सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप अपनी जो पाँच साल का आईपीएम होता है, integrated programme in management BBA plus MBA का, अगर आप आईपीएम करते हैं भाई आईआईएम इंदौर से, रोहतक से, जम्मू बोधिया एंड रांची से, तो आपको कौन से subjects आपको पढ़ने को मिलते हैं। कुछ लोग बोलते हैं BBA प्लस एमबीए है, कुछ लोग बोलते हैं बीए प्लस एमबीए है। ये एग्जैक्टली क्या है, पहले तीन साल के अंदर आपको क्या पढ़ने को मिलने वाला है एंड लास्ट के टू ईयर्स के अंदर आपको क्या पढ़ने को मिलने वाला है। तो इस वीडियो के अंदर मैं पूरी आपको डिटेल में बताने वाला हूँ और मैं आईआईएम इंदौर की वेबसाइट ओपन करके आपको दिखाने वाला हूँ कि भाई क्या उनके जो कोर्स है पूरा पूरा का क्या करिकुलम होता है। तो आप उनकी वेबसाइट पे देखिएगा और आपको सारी चीज़ें एज इट इज़ समझ आ जाएंगी। और अगर आप preparation नहीं करना चाहते हो भाई आईआईएम इंदौर के लिए, रोहतक, जम्मू या रांची के लिए, आप 2024 में ENTRANCE दे रहे हो तो हमारा नेक्स्ट मंथ हमारा बैच आ रहा है। और अगर आप 2023 के अंदर आईआईएम इंदौर को आप टारगेट कर रहे हैं तो आप preparation नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर आप नेक्स्ट ईयर कर रहे हो तो नेक्स्ट मंथ हमारा बैच आएगा, तब आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं आपके कोर्स करिकुलम की तरफ।
सो, अभी मैंने यहाँ पर IIM Indore की वेबसाइट ओपन की और मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ आईपीएम का कोर्स करिकुलम, यानी कि आपको आईपीएम के अंदर पूरे पाँच साल के अंदर क्या क्या चीज़ें पढ़ने को मिलती हैं। और आप बिल्कुल हैरान हो जाएंगे देख करके जब आपको दिखेगा कि यहाँ पर सोशोलॉजी भी है, फिलोसफी भी है, पॉलिटिकल साइंस भी है। तो देखो टर्म वन के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, इसके अंदर आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स है, डिफरेंशियल कैलकुलस है, इसके अलावा आपका स्टैटिस्टिकल मेथड्स है। फिर यहाँ पर सोशोलॉजी आपको देखने को मिल रहा है, फिलोसफी आपको देखने को मिल रहा है, लैंग्वेज स्किल यहाँ पर आ जाती है, एल्गोरिथम्स भी है, इसके अलावा देखिए डांस एंड ड्रामा भी है। तो एक तरह से आप बोल सकते हो कि पहले तीन साल के अंदर ना आपको जो देखने को मिलेगा इसके अंदर आपका एक होलिस्टिक डेवलपमेंट है कि आपको भाई हर चीज़ ही पढ़नी है। देन उसके बाद आपकी प्योर एमबीए होती है पूरे दो साल। तो इस तरह से पूरा पूरा स्ट्रक्चर डिज़ाइन किया जाता है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे टर्म टू के अंदर, तो यहाँ पर अगेन आप देख सकते हो जो पहले थे कुछ सब्जेक्ट सेम ही है, कुछ सब्जेक्ट डिफरेंट भी है। प्रोबेबिलिटी यहाँ पर आ गया है, इंट्रोडक्शन टू सी लैंग्वेज यहाँ पर आ गया है, राइट। तो ये सब आपको देखना है। फिर टर्म थ्री के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस भी आ जाता है, राइट, पॉलिटिकल साइंस है। यहाँ पर आपको फिलोसफी भी देखने को मिल रहा है। इसके अलावा देख सकते हैं आप लीनियर एल्जेब्रा है, माइक्रो माइक्रो इकोनॉमिक्स है। फिर यहाँ पर डांस एंड ड्रामा दोबारा से आ जाता है। इसके अलावा यहाँ पर डेटाबेसेस भी है। तो इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलती है। टर्म फोर के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो अगेन काफ़ी सारे सेम भी है और यहाँ पर साइकोलॉजी भी है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप देखेंगे तो critical thinking with writing skills है। फिर फ्रेंच एंड स्पेनिश लैंग्वेज भी यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। तो भाई कितने ज़्यादा डाइवर्स सब्जेक्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, आप समझ ही गए होंगे कि भाई आपको हर चीज़ ही पढ़ाई जा रही है। अब अगर आप टर्म फिफ्थ के की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट सिमिलर ही subjects हैं। फिर हम आ जाते हैं यहाँ पर टर्म सिक्स पर, तो टर्म सिक्स के अंदर भी आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट सिमिलर subjects हैं, जहाँ पर फ्रेंच भी है, ये सब चीज़ें। बाकी यहाँ पर लो भी आ जाता है, राइट। तो यहाँ पर आपको लो का जो सब्जेक्ट है वो भी आपको देखने को मिलेगा। बाकी आपकी होलिस्टिक डेवलपमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल ही रही है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, थोड़ा सा हम नीचे आते हैं, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे टर्म एट्थ के अंदर, तो यहाँ पर देखो वेब डेवलपमेंट है। फिर अगेन आपको बिजनेस हिस्ट्री देखने को मिल रही है। फिर इसके अलावा आपको बिजनेस, गवर्नमेंट एंड सोसाइटी आपको देखने को मिल रहा है। फिर आपको प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट आपको देखने को मिल रहा है। अब ये थोड़ा थोड़ा आप देखोगे तो डायरेक्शन यहाँ पर मिल रही है आपके एमबीए की तरफ कि भाई प्योर मैनेजमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। एक दो सब्जेक्ट आपके डिफरेंट हो सकते हैं, बट आपका जो मेजर सब्जेक्ट होगा वो आपका यहाँ पर जो एमबीए के subjects हैं वो यहाँ पर आपको मेजर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इंडियन इकोनॉमी हो गया, फिर इसके अलावा मोबाइल डेटा मैनेजमेंट है, एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स है, इसके अलावा पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी है, ये सारे के सारे आपके प्योर एमबीए के subjects हैं, राइट। तो इससे आप देख सकते हो इंडियन फाइनेंस सिस्टम हो गया, फाइनेंशियल सिस्टम हो गया। फिर अगर आप टर्म नाइन की बात करेंगे तो मॉनेटरी इकोनॉमिक्स है, कंपटीशन पॉलिसी है, टॉपिक्स ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो cost benefit analysis of policy making है। इसके अलावा देखो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर और भी काफ़ी सारे subjects हैं। तो एक तरह से आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो आप देखने को मिल रहा है आपको लास्ट टर्म्स के अंदर, ये आपको ज़्यादातर subjects आपको अपने जो मैनेजमेंट है उसके देखने को मिलेंगे और बाकी जो तीन साल है पहले वाले उसके अंदर आपको एक होलिस्टिक डेवलपमेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा, राइट। तो इस तरह से आपको ये सब चीज़ें देखने को मिल रही है।